Hello guys and welcome back to my channel. तो आज मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ love is in the air का एपिसोड वन, जो कि एक angel and human love story है। इसमें जो हमारा मेन लीड है वो एक एंजल है एंड उसके पास दो प्यारे प्यारे वाइट से पंख भी हैं। एंड हमारी फीमेल लीड मेरी एंड आपकी तरह एक नॉर्मल सी गर्ल है। एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले like the video, subscribe to my channel and don't forget to hit the bell icon to never miss any update.
Like a Hellcat.
Drama की शुरुआत में हमें एंजल्स के बारे में बताया जाता है कि इस दुनिया में दो तरह के एंजल्स होते हैं। पहले जो अपने पावर्स का इस्तेमाल अच्छे काम एंड दूसरों की हेल्प करने के लिए करते हैं एंड दूसरे जो अपनी पावर्स का इस्तेमाल बुरे काम करने के लिए करते हैं। एंड जो एंजल्स अपनी पावर्स का गलत इस्तेमाल करते हैं उनकी पावर्स कुछ दिनों के बाद गायब हो जाती है। एंड जो एंजल्स अपने पावर का इस्तेमाल अच्छे काम करने के लिए करते हैं उनकी पावर्स उनके बाद उनके बच्चों को मिल जाती है। आफ्टर that हमारा यहाँ पे इंट्रोडक्शन होता है हमारे इस ड्रामा के फीमेल लीड से, जिसका नाम है जियांग ये ये, जो कि अपने चारों ओर कपल्स को देखती है। एंड यहाँ पे हमें पता चलता है कि हमारी फीमेल लीड अभी भी सिंगल है। जियांग की थोड़ी बहुत बातें सुनने के बाद हमें समझ में आता है कि हमारी फीमेल लीड पहले सिंगल नहीं थी, मतलब उसका बॉयफ्रेंड था, बट अभी इनका ब्रेकअप हो चुका है। आफ्टर that हमारा यहाँ पे इंट्रोडक्शन होता है हमारे इस ड्रामा के मेल लीड से, जिसका नाम है फंग मोए, जो कि एक 24 इयर्स ओल्ड एंजल है। फंग मोए हमें बताता है कि अभी वो एक ट्रेनी एंजल है, इसका मतलब कि अभी वो कम्प्लीटली एंजल नहीं बना है, अभी तो उसकी ट्रेनिंग चल रही है। एंड एंजल होने के कारण उसे अपनी लाइफ में डेली बहुत सारे अच्छे काम करने पड़ते हैं, जैसे कि लोगों को खतरे से बचाना, उनकी हेल्प करना एटसेट्रा। एंड यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है कि हमारे मेन लीड के पास काफी सारे सुपर नेचुरल पावर्स हैं। फंग मोए जब कॉफी पी रहा होता है तभी वहाँ पे एक एक्सीडेंट होने वाला होता है, जिसे देखकर हमारा फंग मोए वाज लाइक, लगता है ये लोग मुझे आराम से कॉफी भी नहीं पीने देंगे। जिसके बाद हमारा मेन लीड अपनी पावर्स का यूज करके उस एक्सीडेंट को होने से रोक देता है। फंग मोई कहता है कि इस दुनिया में कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। एंड then कहता है कि मैं अपनी लाइफ में उस पर्सन के आने का वेट कर रहा हूँ जिसे बचाने के लिए गॉड ने मुझे एक एंजल बनाया है। फंग मोई कहता है कि अगर इस दुनिया में मुझे किसी चीज़ से डर लगता है तो वो ये है कि अगर वो पर्सन मेरी लाइफ में नहीं आई जिसे मुझे बचाना है तो मैं इस दुनिया में हमेशा हमेशा के लिए भटकता रह जाऊंगा। तभी उसके बगल से हमारी फीमेल लीड जियांग निकलती है एंड उसके चारों ओर एक मैजिकल एयर राउंड करती है। The next scene में हम फंग मोए को एक ग्रैंडपा के पास देखते हैं जो कि उससे कहते हैं कि अपने चारों ओर लोगों को देखो एंड उन्हें ऑब्जर्व करो, क्योंकि उन्हीं में से कोई एक ऐसा पर्सन होगा जिससे तुम्हारी किस्मत तुम्हें मिलाना चाहती है। आफ्टर that तुम्हें उस पर्सन की हेल्प करनी है एंड उससे हमेशा हैप्पी रखना है। आफ्टर that हम फंग मोए को हॉस्पिटल में देखते हैं क्योंकि उससे एक दिन में काफ़ी लोगों की हेल्प करनी होती है एंड लोगों की हेल्प करने के लिए हॉस्पिटल से अच्छी जगह और क्या हो सकती है। जिसके बाद फंग मोए लोगों की हेल्प करता है। वहीं दूसरी तरफ हम उसी हॉस्पिटल में अपनी फीमेल लीड जियांग को देखते हैं जिसकी हालत काफ़ी ख़राब होती है, तो वह अपनी फैमिली को वॉइस मैसेज सेंड करते करते वहीं पे बेहोश हो जाती है। तभी वहाँ पे फंग मोए आता है एंड उसके आंसू पोंछते हुए कहता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ एंड उन दोनों की सारी बातें हमारे फीमेल लीड की फ़ोन में रिकॉर्ड हो रही होती हैं। फंग मोए जियांग को देखते हुए कहता है कि यार ये मुझे कुछ जानी पहचानी क्यों लग रही है। तभी उसे याद आता है कि ये लड़की तो मुझे दो साल पहले मिली थी जो कि मेरे कार में ज़बरदस्ती बैठ गई थी क्योंकि उसका उसके बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप हो गया था। जियांग कहती है कि चलो अच्छा ही हुआ कि मेरा ब्रेकअप हो गया because अब मैं वो खा सकती हूँ जो कि मैं खाना चाहती हूँ एंड वो कर सकती हूँ जो मैं करना चाहती हूँ। इनडायरेक्टली मैं टोटली फ्री हो चुकी हूँ। जिसे देखकर हमारा मेल लीड वॉज लाइक, इस लड़की को कोई बीमारी है क्या, कैसी अजीब हरकतें कर रही है। Then again हम फंगमोय को ग्रैंडपा के पास देखते हैं जो कि जियांग की फोटो को देखते हुए कह रहा होता है कि प्लीज़ तो वो पर्सन मत बनना जिसकी मुझे हेल्प करनी है। ग्रैंडपा कहते हैं कि जिसकी तुम्हें हेल्प करनी है वो तुम्हारी किस्मत से ऑलरेडी जुड़ चुकी है एंड तुम उससे जितना ही नफरत करोगे उससे दूर जाने में तुम्हें उतनी ही प्रॉब्लम होगी। जिसे सुनकर फंग मोए कहता है कि ग्रैंडपा प्लीज़ अब आप ये मत कहना कि यही वो पागल लड़की है जिसकी मुझे हेल्प करनी है, इसके साथ मैं रहूंगा ना तो पागल हो जाऊंगा। ग्रैंडपा कहते हैं कि अगर तुम्हें लगता है कि ये लड़की वो नहीं है जिसकी तुम्हें हेल्प करनी है तो चलो फिर हम भगवान से खुद हिंट मांगते हैं। आफ्टर that वो फंगमोए से एक कॉइन लेते हैं एंड उसे एक मैजिकल बॉक्स में डालते हैं जिसमें से एक मैजिकल बॉल निकलती है जिसमें लिखा होता है कि तुम्हें जिसकी हेल्प करनी है उसकी बॉडी में तीन मोल्स होंगे, यानी कि उसकी बॉडी में तीन तिल होंगे। पहला तिल होगा उसके लेफ्ट ईयर पे, दूसरा तिल उसके पैर पे एंड तीसरा तिल उसके चेस्ट पे। तभी फंगमोए को याद आता है कि जब वो जियांग के साथ हॉस्पिटल में था तो उसने उसके पैर में एक तिल देखा था। फंगमोए ग्रैंडपा से कहता है कि क्या मैं इस पागल लड़की की जगह किसी और की हेल्प नहीं कर सकता हूँ? तो जिस पर ग्रैंडपा कहते हैं कि क्या तू ग्रोसरी का सामान खरीद रहा है, जो तुझे एक सामान पसंद नहीं आया तो तूने उसे चेंज करके दूसरा ले लिया। वहीं दूसरी तरफ जियांग सोच रही होती है कि आखिर मैं यहाँ पे कैसे आई, क्योंकि मैं तो बाहर ही बेहोश हो गई थी। तभी नर्स उसे बताती हैं कि एक हैंडसम मैन ने आपकी हेल्प की है एंड वो पूरी रात आप ही के साथ था। तभी हमारे जियांग को थोड़ा थोड़ा फंग मुई याद आता है। आफ्टर that यहाँ पे इंट्रोडक्शन होता है हमारे मेल लीड के चाइल्डहुड फ्रेंड का जिसका नाम है मैंग सीजो।
फंग मोई अपने फ्रेंड से पूछता है कि क्या ये तेरी जिम है? तो जिस पर उसका फ्रेंड कहता है कि ये मेरी नहीं बल्कि हमारी जिम है, बिकॉज तूने जो पैसे दिए थे ना, मैंने उसकी हेल्प से एक जिम ओपन कर लिया एंड हमारी ये जिम 24 इंटू सेवन ओपन रहेगी। तभी उसके फ्रेंड को याद आता है कि आज तो वैलेंटाइंस डे है, तो चल हम दोनों अपने अपने स्वीट हार्ट के साथ सेलिब्रेट करते हैं। तो जिस पर फंग मोए कहता है कि बट मेरी तो कोई स्वीट हार्ट ही नहीं है। वहीं दूसरी तरफ हम जियांग को देखते हैं जो कि अपने चारों ओर कपल्स को देखती है एंड कहती है कि आज वैलेंटाइंस डे है एंड मुझे इस दिन से सबसे ज़्यादा नफरत है। हमारी फीमेल लीड जब एक होटल में खाना खाने के लिए बैठी होती है तो वहीं दूसरी तरफ हमारे मेल लीड के साथ कुछ मैजिक होता है एंड उसे अचानक से भूख लगाती है। जियांग जब खाना खा रही होती है तभी उसका फ़ोन नीचे गिर जाता है। वह अपना फ़ोन लेने के लिए टेबल के नीचे जाती है। जियांग जैसे ही नीचे जाती है तभी शॉप की ओनर पर्दा हटाती है एंड यहाँ पे हमें पता चलता है कि हमारा फंग मोय भी उसी शॉप में आया हुआ है। जियांग जब अपना फ़ोन ढूंढ रही होती है तभी वह गलती से फंग मोय के पैर को टच कर देती है, बट हमारा मेन लीड अपने सामने वाली गर्ल को देखकर कुछ और ही समझ लेता है। शॉप की ओनर उन सभी से कह रही होती है कि आपकी किस्मत ने आपको यहाँ पे एक दूसरे से मिलाया है। एंड आफ्टर दैट जैसे ही हमारी फीमेल लीड वापस ऊपर आती है वैसे ही हमारे फंग मोय को उसके लेफ्ट ईयर का तिल भी दिख जाता है, जिसके बाद वो सभी एक गेम खेलते हैं जहां उन्हें एक दूसरे को किस करना होता है। मैंगसी जो जब लड़कियों को किस करने जाता है तो कोई भी लड़की उसे भाव नहीं देती, तो एट लास्ट वो हमारी जियांग को किस करने जाता है एंड वो उसे किस करने ही वाला था कि तभी फंग मोए उसके सामने आ जाता है एंड उनके बीच में कुछ कुछ हो जाता है। ये सब देखकर बाकी के लोग उन दोनों के बारे में कुछ और ही सोचने लगते हैं, तो जिस पर मैंगसीजो कहता है कि जैसा आप लोग सोच रहे हैं ना वैसा कुछ भी नहीं है, ये तो बस एक छोटा सा एक्सीडेंट था। एंड देन वो फंग मोए से कहता है कि यार तू बता ना इन्हें कि ऐसा कुछ भी नहीं है, फालतू में क्यों मेरी बेइज्जती करा रहा है यार सबके सामने। बट हमारा फंग मोए वॉज लाइक तू अपना मुंह बंद कर। जियांग जब अपने घर पहुंचती है तो वो अपने रूम को देखकर कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाती है बिकॉज उसके रूम की हालत तो देखने लायक थी। एंड देन हमें पता चलता है कि ये सब तो उसकी रूममेट ने किया है जो कि अब उसका रूम छोड़कर यहाँ से चली गई है। जिसके बाद तो हमारी फीमेल लीड सफाई अभियान में लग जाती है। जियांग जब बाहर कचरा फेंकने जाती है तभी उसके बगल से फंगमोए निकलता है एंड कहता है कि मेरी हार्ट बीट अचानक से इतनी फास्ट कैसे हो गई। जियांग जब वापस घर आती है तो उसे फंगमोए के जिम का एडवर्टाइजमेंट कार्ड मिलता है जिसमें लिखा होता है कि हमारी जिम 24 इंटू सेवन ओपन रहती है, तो आप कभी भी आ सकते हैं। तो पहले तो जियांग उसे इग्नोर कर देती है, बट जब उसे पता चलता है कि उसके रूम में बिल्कुल भी पानी नहीं है तो वह भागते हुए फंगमोए के जिम जाती है एंड वहां आराम से शावर लेती है। जियांग जब अपने बॉडी पे लोशन लगा रही होती है तभी वहां पे फंगमोए आता है एंड कुछ ऐसा हो जाता है।
एंड फाइनली यहाँ पे फंगमोए को उसके चेस्ट का तिल भी दिख जाता है, जिसके बाद त्यांग उसे चाटा मारते हुए अंदर जाती है। तो जिस पर फंगमोए कहता है कि ये बॉयज़ का चेंजिंग रूम है, गर्ल्स का नहीं। एंड यहाँ पे उसे कंफर्म हो जाता है कि यही वो लड़की है जिसे उसकी हेल्प करनी है एंड उसे हमेशा हैप्पी रखना है। जियांग जब अपने घर में होती है तभी उसकी लैंड लेडी उसे कॉल करती हैं एंड बताती हैं कि नेक्स्ट मंथ से आपके रूम का किराया बढ़ने वाला है। जिसके बाद जियांग अपने मन में कहती है कि मेरी सैलरी के अलावा सबका प्राइस बढ़ता जा रहा है, लगता है कि मुझे एक नया रूममेट फाइंड करना ही पड़ेगा। वहीं हमारा फंग मोए उसके मन की सारी बातें सुन रहा होता है एंड कहता है कि लगता है कि यही वो लड़की है जिसकी मुझे हेल्प करनी है, क्योंकि जब भी मैं उसके पास होता हूँ तो मुझे उसके मन की सारी बातें सुनाई देती हैं। एंड then कहता है कि क्यों ना मैं इस लड़की की जल्दी से हेल्प करके इस प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करूँ, तो क्या पता इससे मेरी ग्रैंड माँ भी जल्दी से जाग जाएं। अब इसके ग्रैंड माँ को क्या हुआ है ये तो हमें आगे पता चलेगा। नेक्स्ट मॉर्निंग जब जियांग एक नए रूममेट के लिए पोस्टर लगा रही होती है तभी फंगमोए आकर उसे निकाल देता है एंड कहता है कि इसे लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं तुम्हारा रूममेट बनने के लिए तैयार हूँ। त्यांग उससे अपना पोस्टर वापस लेते हुए कहती है कि यहाँ पे इतने सारे पोस्टर्स हैं, तुम उन्हें टच करो, मेरे पोस्टर को ना छूना भी मत। फंगमोए कहता है कि मैं रूम देखने कब आ सकता हूँ, तो जिस पर जियांग कहती है कि क्या तुम पागल हो या फिर तुमसे चाइनीज़ आती नहीं है, क्योंकि इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि मुझे एक गर्ल रूममेट की ज़रूरत है और क्या तुम एक गर्ल हो, सो प्लीज़ मेरे पोस्टर को टच मत करना। जियांग के जाने के बाद फंग मोए अपने मैजिक से कुछ ऐसा करता है। जियांग जब अपने घर में होती है तभी फंग मोए रूम लेने के लिए उसका अपार्टमेंट चेक करने आता है। जियांग के काफ़ी मना करने के बाद भी फंग मोए पूरा अपार्टमेंट चेक करता है, जहां उसे पता चलता है कि जियांग कभी-कभी टीवी का रिमोट फ्रिज में ही भूल जाती है। ज़्यादातर वो एक्सपायर्ड इंस्टेंट नूडल्स खाती है एंड उसके कपड़े तो इतने गंदे रहते हैं कि उसके कपड़ों में ही मशरूम्स उग जाते हैं। ये सब देखने के बाद हमारा मेन लीड कहता है कि अगर मैं इस लड़की की हेल्प करूंगा ना तब तो मैं खुद ही पागल हो जाऊंगा। फंग मोए जियांग से कहता है कि मैं तुम्हारा रूम लेने के लिए तैयार हूँ, पर जियांग उसे मना कर देती है। तभी उसके अपार्टमेंट की लाइट गोल हो जाती है, जिसे देखकर वह काफ़ी डर जाती है एंड फंग मोए से कहती है कि मैं तुम्हें अपना रूम देने के लिए तैयार हूँ, बट तुम्हें यहाँ आज रात ही शिफ्ट होना होगा। आफ्टर that फंग मोए वॉशरूम जाता है एंड अपने मैजिक से लाइट ऑन कर देता है। इसका मतलब कि उसने जानबूझ के लाइट को ऑफ किया था। जब वो वॉशरूम जा रहा होता है तभी वो जियांग के डॉग को देखकर काफ़ी डर जाता है एंड यहाँ पे हमें पता चलता है कि फंग मोए को कुत्तों से एलर्जी है। जियांग कहती है कि तुम इतने छोटे से डॉग से डर गए, तो जिस पर फंग मोए कहती है कि ये छोटा सा कुत्ता है। एंड यहाँ पे हमारा मेन लीड अपना पहला टास्क कंप्लीट करता है जो ये था कि उसे जियांग की रूममेट वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। जियांग ग्रैंडपा से कहता है कि मैं उस लड़की की हेल्प सिर्फ और सिर्फ तीन महीने तक करूँगा, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि बाकी के एंजल्स अपनी पूरी लाइफ टाइम तक उसी पर्सन की हेल्प करते रहते हैं। तो जिस पर ग्रैंडपा कहते हैं कि ये तो धोखा हुआ। नेक्स्ट मॉर्निंग हम जियांग को उसके ऑफिस में देखते हैं जहां वो सभी को अपने स्मार्ट वॉशरूम के बारे में बता रही होती है। एंड मैंने तो आपको ये बताया ही नहीं कि हमारी जियांग एक इन्वेंटर है जो कि छोटी मोटी चीज़ों को इन्वेंट करती रहती है। जियांग की ऑफिस में एक और कलीग होती है जिसका नाम होता है एनजी, जो कि जियांग की आइडिया को कॉपी करके एक नया प्रेजेंटेशन तैयार कर देती है। सेम नाइट हम जियांग को उसके कलीग्स के साथ एक बार में देखते हैं जहां वो सभी पार्टी कर रहे होते हैं। वहीं दूसरी तरफ फंग मोय भी अपने फ्रेंड के साथ उसी बार में होता है। Then next scene में हम कुछ बॉयज को देखते हैं जो कि एक लड़की को परेशान कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पे जियांग आती है एंड उसकी हेल्प करने की कोशिश करती है, बट वो सभी उसे ही परेशान करने लगते हैं। उनमें से एक लड़का जियांग को टच करने ही वाला होता है कि तभी फंग मोय आकर उसका हाथ पकड़ लेता है एंड जियांग से कहता है कि जब तुम खुद हेल्पलेस हो तो फिर दूसरों की हेल्प क्यों कर रही हो। एंड then कहता है कि आज से एंड अभी से अब तुम मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। एंड इसी के साथ हमारा एपिसोड वन यहीं पे ख़त्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching my explanation. Stay safe and healthy. Bye bye.